Welcome to our channel MyBread India आपको बहुत-बहुत स्वागत है आज हम देखेंगे संसार में कितने पिरकार के लोग होता है तो गौतम बुद्ध ने कहा है कि इस संसार में 4 पिरकार के लोग होता है पहला अंदेरे से अंदेरे के ओर जाने वाला व्यक्ति ये वो लोग होते हैं जो कि परेशानी में तो हैं, गरीब हैं या उनकी कुछ समस्या हैं, किन्तु ये उनका समधान नहीं डूनते हैं, ये अपनी समस्या के जम्यदारी दूसरे व्यक्ति पर डाल देते हैं ये ऐसा मानते हैं कि मेरी इस परिशानी का कारण ये व्यक्ति है या वो व्यक्ति है लेकिन उसका समाधान नहीं डुनते हैं ऐसे व्यक्ति दूसरों की सपलता से इस्या करते हैं दूसरा अंदेरे से प्रिकास की और जानबला व्यक्ति ये वो व्यक्ति होते हैं जिनके जीवन में समस्या हैं तो हैं परिशानी तो हैं लेकिन ये उनका समाधान डुनते हैं ये दूसरे को ब्लेम नहीं करते हैं दूसरे पर आरुप नहीं लगाते हैं यही यह मान के चलते हैं कि जो भी कुछ हो रहा है वो मेरे नसीब है या फिर मेरे पूर विजनम का फल है तो यह हर समस्या के समाधन के लिए कार्ण करते हैं ऐसे वेक्ति किसी की सफलता से द्वेश नहीं करते हैं, किसी से गिर्णा नहीं करते हैं और सबको अपना मित्र मानते हैं और अपनी प्रगती के लिए कार्य करते रहते हैं उधारन के तौर पर हम देख सकते हैं हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी का जीवन तो जैसे कि वो भी गरीबी से उठे उनके पास भी समस्य हैं थी लेकिन उन्होंने पराजय स्वीकार नहीं गी और उन्होंने किसी पर आरप नहीं लगाए उन्होंने अपना विकास किया और आज देश के प्रतान मंत्री बने इसी पिरकार हम देख सकते हैं कि हमारे जो पूर्व राष्ट्रपती थे डॉक्टर एपीज अपदुल कराम उनका जीवन भी संगर से भरा हुआ था किन्तु उन्होंने मेहनती परिश्रम किया और भारत के राष्टपती तक बने तीसरा पिरकास से अंदेरे की ओर जाने वले व Juda कि यह वह वह वहती होते हैं जिनके पास धनतो है सुबदाइं हैं सुक है किन्तु यह दूसरों से घिर्णा करते हैं और दूसरों को नीचे मांते हैं शोटा समझते हैं ऐसे वेक्तियों का पतन होता ह उधारण के लिए हम देख सकते हैं रावड जैसे रावड के पास सारी सुख सुख शुदाएं थी बहुत संपत्ती थी सोने की लंका थी लेकिन उसमें एंकार था उस एंकार से उसका पतन हो चौथा पिरकास से पिरकास की ओर जाने वाला वेक्ती ये वो वेक्ती होते हैं जिनके पास धन है, संपत्ती है, सारे सुख हैं पर ये दूसरों ते गिर्णा नहीं करते हैं और इनमें एंकार नहीं होता है ऐसे लोगों का सदा ही भला होता है और ये समाज का भी भला करते हैं आप उधारन के तोर पर देख सकते हैं जैसे भी कोरोने जैसी महामारी में रतन ताटा और अक्षरकुमार ने कितना दान पुन्ने किया है। ऐसे व्यक्तियों पर इस्वरकी किर्पा सदा बनी रती है क्योंकि ये सदा दान पुन्ने का कारे करते हैं और खुद के साथ दूसरों का भी विकास करते हैं। तो मित्रो मेरा सबसे यही नविदन हैं, कि आप अपना भी आंकलन करें, और देखें कि आप अभी किस प्रकार के व्यक्ति हैं, और आगे किस प्रकार के व्यक्ति बनने जाते हैं, तो धन्य बाद दोस्तु, हमारे वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो किर्पया करके इस वीडियो को सेयर जरूर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेड आइकन जरूर दवाईए, धन्य बाद.